नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट ऑयन और आप देख रहे हैं our end user book. आज जो चीज आपके सामने है वो है गर्मी में एक रिफ्रेशिंग चीज है, आप सबका मनपसंद स्क्वाश है जो कि किसान की तरफ से है। इसका फ्लेवर है PINEAPPLE फ्लेवर। क्यों मुझे PINEAPPLE फ्लेवर इतना पसंद है? वो इसलिए इसका जो PINEAPPLE का टेस्ट है वो ऑलमोस्ट रियल PINEAPPLE के आसपास है। आ, मुझे ऐसा लगा ये रियल PINEAPPLE अगर जूस आप जूसर में आ, तैयार करते हैं उसके ऑलमोस्ट 85% इसका टेस्ट एक्यूरेट है। यहाँ पे रियल फ्रूट का इस्तेमाल किया गया है 100% यहाँ पे रियल फ्रूट 100 का मतलब क्या है वो मैं आपको थोड़े देर में बताऊंगा। पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है पर सर्विंग 200 ml 103 calorie 5% GDA। ये फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है। मैं आप इसको दिखाऊंगा, दूसरे फ्लेवर के ऐड में आप देखेंगे तो यहाँ पे फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है। यहाँ पे रियल PINEAPPLE का बहुत मीठा सा तस्वीर दिया गया है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। आ, इसके बारे में और कुछ नहीं कहा गया है। नीचे हम बात करते हैं सीधा न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन के बारे में। यहाँ पे न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे तीन इंडेक्स किया गया है। पहले है जीडीए का, दूसरा है पर सर्विंग यानी पर हंड्रेड एम एल का, और आखिर में है लास्ट में पर सर्विंग का। एनर्जी यहाँ पे कितना है, एनर्जी कैलोरी के यूनिट में लिखा गया है हंड्रेड एम एल के हिसाब से 206 कैलोरी। ये मैं बोल रहा था फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है। प्रोटीन, प्रोटीन यहाँ पे लिखा गया है 0.1 है मगर नहीं है, ऑलमोस्ट नील है, मगर दूसरे जो फ्लेवर में देख रहा था बिल्कुल यहाँ पे नील नील लिखा गया था जो मैं उसमें। कार्बोहाइड्रेट है 52.8, आ, यहाँ पे शुगर है 27% यानी 51.7 ग्राम है। जिन लोगों का डायबिटीज का प्रॉब्लम है वो इसको ना ले, I am sorry, इसको आप यूज नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे पर सर्विंग में 25.9 ग्राम। यहाँ पे डाइट फाइबर है बिल्कुल ना के बराबर है, 0.02 है। फैट यहाँ पे फाइबर यहाँ पे 2.0 है, फैट बिल्कुल नहीं है, 0% है। दूसरे MANGO या जितना मुझे याद है MANGO और नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट ऑयन और आप देख रहे हैं our end user book. आज जो चीज आपके सामने है वो है गर्मी में एक रिफ्रेशिंग चीज है, आप सबका मनपसंद स्क्वाश है जो कि किसान की तरफ से है। इसका फ्लेवर है PINEAPPLE फ्लेवर। क्यों मुझे PINEAPPLE फ्लेवर इतना पसंद है? वो इसलिए इसका जो PINEAPPLE का टेस्ट है वो ऑलमोस्ट रियल PINEAPPLE के आसपास है। आ, मुझे ऐसा लगा ये रियल PINEAPPLE अगर जूस आप जूसर में आ, तैयार करते हैं उसके ऑलमोस्ट 85% इसका टेस्ट एक्यूरेट है। यहाँ पे रियल फ्रूट का इस्तेमाल किया गया है 100% यहाँ पे रियल फ्रूट 100 का मतलब क्या है वो मैं आपको थोड़े देर में बताऊंगा। पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है पर सर्विंग 200 ml, 103 calorie, 5% GDA। ये फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है, मैं आप इसको दिखाऊंगा दूसरे फ्लेवर के ऐड में आप देखेंगे तो यहाँ पे फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है। यहाँ पे रियल PINEAPPLE का बहुत मीठा सा तस्वीर दिया गया है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। आ, इसके बारे में और कुछ नहीं कहा गया है। नीचे हम बात करते हैं सीधा न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन के बारे में। यहाँ पे न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे तीन, अ, इंडेक्स किया गया है। पहले है जीडीए का, दूसरा है पर सर्विंग यानी, अ, स-, पर हंड्रेड एम एल का, और आखिर में है लास्ट में पर सर्विंग का। आ, एनर्जी यहाँ पे कितना है, एनर्जी कैलोरी के यूनिट में लिखा गया है हंड्रेड एम एल के हिसाब से 206 कैलोरी। ये मैं बोल रहा था फ्लेवर टू फ्लेवर वेरी कर रहा है। प्रोटीन, प्रोटीन यहाँ पे लिखा गया है 0.1 है मगर नहीं है, ऑलमोस्ट नील है, मगर दूसरे जो फ्लेवर में देख रहा था बिल्कुल यहाँ पे नील नील लिखा गया था, जो MANGO है, ग्रेप है उसमें। कार्बोहाइड्रेट है 52.8, आ, यहाँ पे शुगर है 27% यानी 51.7 ग्राम है। जिन लोगों का डायबिटीज का प्रॉब्लम है वो इसको ना ले, I am sorry, इसको आप यूज नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे पर सर्विंग में 25.9 ग्राम। यहाँ पे डाइट फाइबर है, आ, बिल्कुल ना के बराबर है, 0.02 है। फैट यहाँ पे, आ, फाइबर यहाँ पे 2.0 है, फैट बिल्कुल नहीं है, 0% है। दूसरे MANGO या जितना मुझे याद है MANGO और, अ, ग्रेप में थोड़ा बहुत फैट था 0.1 के आसपास, मगर यहाँ पे बिल्कुल नील लिखा गया है फ्लेवर। ये आप देख सकते हैं, और कुछ यहाँ पे नहीं लिखा गया। ये क्वांटिटी में कितना मि-, अ, लेना चाहिए, अ, वन पार्ट ऑफ जूस, यहाँ पे वन पार्ट ऑफ स्क्वाश लिखा गया है, एक पार्ट स्क्वाश लीजिए और बाकी तीन पार्ट यानी three is to one ratio में स्क्वाश के साथ पानी मिला है, जो मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा इस ग्लास। देखिए कंपनी ने कहा है इसको किसी ग्लास में three is to one ratio में लेना चाहिए, यानी one part of squash and three part of water. वो आप कैसे मेजर करेंगे, आपकी सुविधा के लिए मैं एक चीज़, अ, आपको दिखा रहा हूँ। आप किसी औषध से किसी मेडिसिन के ऊपर का ढक्कन ले लिए जहाँ पे मेजरमेंट कैप हो, और देखिए यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे मेजरमेंट लिखा गया है। आप देखिए यहाँ पे four M L, eight M L, eleven M L कुछ लिखा गया है। आप इसका ये, ये ढक्कन जो है फिफ्टीन एम एल का है। आप क्या कीजिए, स्क्वाश को पहले खोल लीजिए। आ, स्क्वाश को खोलने के बाद आप इसी, इसका जो मेजरमेंट कैप है, इस कैप के हिसाब से यहाँ पे फिफ्टीन एल एम एल स्क्वाश पहले ले लीजिए। यहाँ पे ट्वेंटी एम एल ऑलमोस्ट कहाँ गया है, देखिए यहाँ पे फिफ्टीन एम एल मैंने ले लिया है और इसको ग्लास में भरा भरा करके दे दीजिए। और आपको क्या करना है, इसके साथ और फाइव एम एल, आ, ये मेजरमेंट कैप पे देखिए, आ, यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं, यहाँ पे शायद आपको कैमरे में दिख रहा है, यहाँ पे, आ, एम एल का माप है। तो यहाँ पे आप, फाइव एम एल इसको और ले लीजिए। बस इसको हम ऐड कर दिया। अब क्या करना है, इसको आप ऐड कर दिया और ये स्क्वाश आपके लिए बिल्कुल रेडी है। अब इसके साथ आपको पानी मिलाना होगा। अब इसके साथ पानी हमको मिलाना है। आप चाहे तो यहाँ पे ठंडा पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर मैं आइस क्यूब का इस्तेमाल करूँगा। इतना सा ले लीजिए। अब मैं इससे आइस क्यूब दूंगा इसमें। तो अब मेरे पास आइस है, मैं इसको आइस में दे दे रहा हूँ। इससे पहले आप थोड़ा इसको चम्मच की मदद से गोल लेना। तो आप यहाँ से देख लिया कि 15 एम एल और 15 एम एल के साथ थोड़ा 5 एम एल और लगभग 20 से 25 एम एल आप इसको ऐड कर सकते हैं पानी के साथ और इसमें आइस दे देना। तो ये हो गया मेरा PINEAPPLE SQUASH रेडी। अब मैं इसको टेस्ट बताती हूँ। जी हाँ, इसका बिल्कुल परफेक्ट है। आप इस ग्लास अब देख रहे हैं, ये ग्लास ऑलमोस्ट छोटा ग्लास है, तो इसके हिसाब से आप इसमें लगभग 25 ml तक स्क्वाश ऐड कर सकते हैं। 25 ml squash एक ग्लास के लिए अच्छा है। वही मेजरमेंट कैप ले लीजिए, पहले 15 ml और सेकेंड हाफ में 5 से 10 ml तक आप इसको मिला सकते हैं। 10 ml लेगा तो ये टेस्ट थोड़ा स्ट्रांग होगा और 5 ml, 15 ml के बाद अगर 5 ml लेना है तो थोड़ा सॉफ्ट होगा। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। चैनल को अच्छा लगे, वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और जुड़े रहना our end user book के साथ। हम फिर मिलेंगे बहुत जल्दी ऐसे किसी वीडियो लेके। नमस्कार।